नमस्कार दोस्तों, ऑल TET चैनल पे आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज मैं फिर से आप लोगों के बीच मनोविज्ञान, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत जो जीन पियाजे हैं उनके सिद्धांत को लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। जीन पियाजे द्वारा बताए गए जितने भी सिद्धांत हैं, यहाँ से CTET, अन्य जितने भी TET होते हैं या कोई भी आप एग्जाम देते हैं, वहाँ पर एक ना एक प्रश्न तो आना निश्चित ही है, चाहे कुछ भी हो। तो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे और हमारे चैनल पे जितने वीडियो हैं वो आपके आवश्यकता अनुसार ही बनाया गया है, उसे भी आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि यदि आपके मन में कोई जिज्ञासा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं, जिससे कि पता लगने के बाद मैं आपके टॉपिक आपके मन के अनुसार लेकर के आ सकूँगा। और आप लोग अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कीजिए, क्योंकि एक नंबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि किसी का पहले से बहुत बार TET उन्होंने दिया है और एक दो नंबर से या पाँच नंबर से रह जाते हैं, तो मैं उनको एक ही बात कहना चाहूँगा कि वे हमारे चैनल पे जो रूल बताए गए हैं उसका पालन करें। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि उनका CTET या अन्य कोई प्रदेश TET है निश्चित ही क्लियर होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जीन पियाजे द्वारा बताए गए सिद्धांत पे चर्चा करते हैं। दोस्तों, जीन पियाजे द्वारा जो सिद्धांत बताया गया है उससे पहले मैं चाहूँगा कि उनके बारे जो उनके बारे में जो कहा गया है उसे हम थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसे उन्होंने कहा है कि आप लोग बारीकी से यहाँ देखने की आ, कोशिश कीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि उन्होंने बताया है, मानव विकास की वृद्धि एवं विकास के कई आयाम होते हैं। विकास की विभिन्न अवस्थाओं में बालकों में विविध प्रकार के गुण एवं विशेषताओं या विशेषताएं पाई जाती हैं। कह रहे हैं कि इसका अध्ययन मनोवैज्ञानिकों ने विकास की अवस्थाओं के संदर्भ में किया है, जो कि सिद्धांत के रूप में हमारे सामने आता है। तो विकास की अवस्थाओं से संबंधित सिद्धांतों के देने वाले वैज्ञानिकों में पियाजे, कोहलबर्ग एवं वाइगोत्स्की का नाम उल्लेखनीय है। तो मैं इन तीनों के ऊपर में अलग-अलग वीडियो आप लोगों के बीच में लाऊंगा। तो आज हम जीन पियाजे जो हैं उनके बारे में जानते हैं, उन्होंने क्या कहा है। देखिए, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसे समझना, रटना, याद करना बिल्कुल भी ना भूलें आप, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आते ही हैं। पहला है आपका कि जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक मनोवैज्ञानिक थे, इनका परिचय। दूसरा है आपका बालकों में बुद्धि का विकास किस प्रकार से होता है, यह जानने के लिए उन्होंने अपने स्वयं के बच्चों को अपनी खोज का विषय बनाया। तीसरा, संज्ञानात्मक विकास का तात्पर्य बच्चों के सीखने और सूचनाएं एकत्रित करने के तरीके से है। चौथा, पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है समावेशन कहलाती है। पांचवा है आपका, पियाजे ने अपने इस सिद्धांत के अंतर्गत यह बात सामने रखी कि बच्चों में इस बुद्धि का विकास उनके जन्म के साथ जुड़ा हुआ है। छठा है आपका, प्रत्येक बालक अपने जन्म के समय कुछ जन्मजात प्रवृत्तियों व सहज क्रियाओं को करने संबंधी योग्यताओं जैसे कह रहे हैं कि चूसना, देखना, वस्तुओं को पकड़ना, वस्तुओं तक पहुंचना आदि को लेकर के पैदा होता है। बिल्कुल सही बात है। सातवां, वातावरण के अनुसार स्वयं को ढालना अनुकूलन या अनुलीन, अनुकूलन कहलाता है। क्या कहलाता है? अनुकूलन कहलाता है। बच्चों को वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करने की बेहतर क्षमता होती है। बच्चों में सामंजस्य स्थापित करने की बेहतर क्षमता होती है। आठवां है आपका, पूर्व ज्ञान के साथ नवीन ज्ञान को जोड़ने की प्रक्रिया को आत्मसातीकरण कहते हैं। यहाँ से प्रश्न कई बार आ भी चुका है। नौवां है आपका, जब बालक अपने पुराने स्कीमा अर्थात ज्ञान में परिवर्तन करना प्रारंभ कर देता है। अब स्कीमा का अर्थ क्या होता है? ज्ञान में परिवर्तन करना प्रारंभ कर देता है तो वह प्रक्रिया समायोजन कहलाती है।
उसके बाद दसवां है आपका कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार हमारे विचार और तर्क अनुकूलन के भाग हैं। क्या है? अनुकूलन के भाग हैं। संज्ञानात्मक विकास एक निश्चित अवस्थाओं के क्रम में होता है। संवेदी प्रेरक अवस्था अनुकरण, स्मृति एवं मानसिक निरूपण पर आधारित होती है। अगला है आपका कि पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया। ऐसा प्रश्न कई बार आया है कि महाशय या महोदय जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को कितने भागों में बांटा है, तो आपके सामने है चार अवस्थाओं में। इस बात को आप बिल्कुल ही ना भूलेंगे और अपने मन में इसे बहुत ही सुदृढ़ता से बिठा के रखेंगे। यहाँ से तो प्रश्न आने ही आने हैं। आपका दो नंबर मैं अभी फिक्स करवा रहा हूँ। अगला है आपका पहला जो अवस्था है वह है आपका इंद्रिय जनित गामक अवस्था, जन्म से दो वर्ष तक की होती है। जब बच्चा जब बच्चा जन्म लेता है तब से लेकर के जब वह 24 मंथ का होता है, दो वर्ष का होता है, तब तक ये अवस्था चलती है, जिसका नाम है आपका इंद्रिय जनित गामक अवस्था। अब इस अवस्था में क्या सब होता है देखिए, कह रहे हैं कि मानसिक क्रियाएं इंद्रिय जनित गामक क्रियाओं के रूप में ही संपन्न होती है। दूसरा है आपका भूख लगने की स्थिति को बालक रोकर व्यक्त करता है। इस अवस्था में व्यक्ति आंख, कान एवं नाक नोचता है। क्या करता है? नोचता है, सोचता नहीं है, नोचता है। जिस वस्तुओं को वे प्रत्यक्ष देखते हैं उनके लिए उसी की अस्तित्व होता है जो सामने उसे दिखता है। तीसरा है आपका कि इस आयु में बालक की बुद्धि उसके कार्यों द्वारा व्यक्त होती है। उदाहरण के लिए चादर पर बैठा शिशु चादर पर थोड़ी दूर स्थित खिलौने को प्राप्त करने के लिए चादर को खींचकर खिलौना प्राप्त कर लेता है। देखिए जीरो से दो वर्ष में बालक कैसे क्या करता है उसके बारे में हमारे जीन पियाजे जी ने बताया है अपने संज्ञानात्मक जो अवस्था है उसमें।
अब दूसरा है आपका, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसका नाम है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये अवस्था जो है वो दो से सात वर्ष तक चलता है। इसमें पहला है आपका, इस अवस्था में बालक अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने एवं उसमें विभेद करने लगता है। दूसरा है आपका, इस दौरान उसमें भाषा का विकास भी प्रारंभ हो जाता है। तीसरा है आपका, इस अवस्था में बालक नई सूचनाओं और अनुभवों का संग्रह करता है। यह पहली अवस्था की अपेक्षा अधिक समस्याओं का समाधान करने योग्य हो जाता है। जो पहला अवस्था था उसके बाद जो दूसरी अवस्था प्रारंभ हुई है उसका नाम है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये दो से सात वर्ष तक चलती है, जिसमें बच्चा जो है वो अधिक समस्याओं का समाधान करना सीख लेता है। चौथा है आपका, बच्चों में वस्तु स्थायी मतलब अस्तित्व के गुण का विकास होता है। अस्तित्व का क्या होता है? विकास होता है। अगला है आपका तीसरा, औपचारिक अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। औपचारिक अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था ये ग्यारह वर्ष से ऊपर की है। अब इसमें क्या होता है, आप थोड़ा ध्यान से देखिए। यह अवस्था ग्यारह वर्ष से प्रौढ़ावस्था तक की अवस्था है। अमूर्त चिंतन इस अवस्था की प्रमुख विशेषता है। क्या है? अमूर्त चिंतन, बिना कुछ देखे। इस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता तथा संप्रेषणशीलता का विकास अपनी ऊंचाई को छूने लगता है। भाषा संबंधी विकास और संप्रेषण मतलब बातचीत करना। अब यहाँ पर तीसरा है आपका, इस अवस्था में व्यक्ति अनेक संक्रियात्मक को संगठित कर उच्च स्तर के संक्रियात्मक का निर्माण कर सकता है और विभिन्न प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए अमूर्त नियमों का निर्माण भी कर सकता है। कौन सी अवस्था है ये? औपचारिक अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो ग्यारह वर्ष से आगे है। चौथा है अगला, बालक में अच्छी तरह से सोचने, समस्या समाधान करने एवं निर्णय लेने की क्षमता का विकास हो जाता है इस अवस्था में। ये आपने देखा भी होगा कि ग्यारह वर्ष से ऊपर के जो बच्चे होते हैं उसे हम कुछ समझाते हैं तो अच्छी तरह से समझ भी लेता है, और यदि हम उनको कुछ वर्क देते हैं, कार्य देते हैं, तो वो अच्छी तरह से उस कार्य को करने भी लगते हैं। चलिए अगला है आपका जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का शैक्षणिक महत्व। अब यहाँ पर हम संज्ञानात्मक सिद्धांत के ऊपर जो शैक्षणिक मतलब शैक्षिक है, मतलब शिक्षा है, उसके महत्व के बारे में हम जानते हैं। पहला है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक या मानसिक विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ये निरंतर चलती है। बालकों का मानसिक विकास धीरे धीरे एक सोपान मतलब क्रम के तहत होता रहता है। अध्यापकों को पहले बालकों के मानसिक विकास की अवस्था का निर्धारण कर तब उसे शिक्षित करने हेतु योजना बनानी चाहिए। तीसरा है आपका, तार्किक चिंतन के विकास में बाल्यावस्था महत्वपूर्ण कड़ी मानी जाती है। अतः शिक्षकों को बच्चों में तार्किक क्षमता बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में शैक्षिक महत्व के बारे में हम अभी जान रहे हैं। चौथा है आपका, वर्ग के समान रुचि के विद्यार्थियों को छोटे-छोटे समूहों में विभाजित करके उनमें विचार विनिमय के माध्यमों से तार्किक बुद्धि के विकास के अवसर देने चाहिए। बच्चों को गलती करने एवं उसे स्वयं सुधारने का पर्याप्त अवसर जो है हमें देना चाहिए। बिल्कुल सही है, आप शिक्षक बनने जा रहे हैं तो इस बात को बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। और कुछ हैं जीन पियाजे जी का जो सिद्धांत है उसके बारे में भी बताता हूं मैं आपको। जीन पियाजे के अन्य सिद्धांत जो हैं उसे भी आप जान लीजिए, क्या पता यहाँ से भी प्रश्न आ जाए। निर्माण और खोज का सिद्धांत भी है इनका, कार्य क्रिया अर्जन का भी सिद्धांत है इनका, और तीसरा यहाँ फिर बता रहा है कि जीन पियाजे का नैतिक विकास का सिद्धांत भी है, इसे भी आप नहीं भूलेंगे। हो सकता है आगे मैं इसके ऊपर मैं फिर एक वीडियो लेकर के आप लोगों के बीच में उपस्थित हो सकता हूँ। तो आपसे विनम्र निवेदन यही है कि आप लोग यदि CTET या अन्य कोई भी TET हो, यदि आप उसे क्रैक करना चाहते हैं तो आपको मेरे द्वारा दिए गए जो नोट्स हैं उसे आप ज़रूर पढ़ें। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सधन्यवाद।